तो हे गाइस welcome to apni coding में नाम विवेक है। तो दोस्तों हमने प्रीवियस क्लास में देखा था कि अगर हमें JavaScript का code रन करना है तो हम वो कहाँ पे कर सकते हैं। तो हमने देखा था कि किसी भी ब्राउज़र के कंसोल के अंदर जाके जो हम अपने JavaScript के code को रन कर सकते हैं। लेकिन वहाँ पे हमारे पास प्रॉब्लम क्या था? प्रॉब्लम था कि हम एक बार में एक ही लाइन का code जो है एग्जीक्यूट कर सकते हैं और साथ ही हम अपने code को सेव भी नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए इस चीज़ों को ओवरकम करने के लिए हमारे पास ब्राउज़र पे आपको बहुत सारे जो है आईडी मिल जाएंगे। तो कोई भी आईडी जो है आप सेलेक्ट करके इन फ्यूचर आप जो है हमारे साथ इस कोर्स को कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैं इस कोर्स कोर्स के अंदर कौन सा आईडी यूज करने वाला हूं और साथ ही जो है आपको उस आईडी को कैसे अपने विंडो के अंदर इंस्टॉल करना है वो भी जो है आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। सो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो मार्केट में आपको बहुत सारे जो है आईडी मिल जाएंगे। सो वहाँ पे जाके जो है आप सर्च आउट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैंने फ्यू आईडी का नाम जो है लिख रखा है। सो यहाँ पे सबसे जो पहला मेरा आईडी है वो है मेरा visual studio code. सो इसको जो है इन शॉर्ट फॉर्म हम vs Code के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद एटम, सबलाइम टेक्स्ट, इक्लिप्स, तो ये वो सारे आईडी है जो कि हमारा प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है। मतलब किसी भी प्लेटफॉर्म पे जो है आप इसको यूज कर सकते हैं, चाहे आपका विंडो हो, लिनक्स हो या मैक हो, तो वहाँ पे भी जो है आप इसको यूज कर सकते हैं। इन फ्यूचर आई मीन जो भी हमारा वीडियो आने वाला है उसमें जो है हम V S Code I mean Visual Studio Code को जो है देखेंगे। आप इसमें से कोई भी या कोई अदर आईडी जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप जो है ऑनलाइन आईडी भी आपको मिल जाएंगे जहाँ पे जो है ऑनलाइन सारा काम जो है कर सकते हैं। लेकिन हमें अपने code को सेव करना है और लोकल सिस्टम में सेव करना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक आईडी डाउनलोड करूँगा और वो जो आईडी है वो मेरा vs Code होने वाला है। सो, सबसे पहले हम जानते हैं कि vs Code को जो है कैसे हम इंस्टॉल करेंगे और vs Code ही क्यों मैं इस वीडियो सीरीज के लिए मैं ऐड करना चाहता हूँ, क्यों इस आ, इतने आईडी में से मैं vs Code को ही क्यों चूज करता हूँ। तो इसके पीछे सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है कि vs Code जो है हमें बहुत सारे फंक्शनलिटी देते हैं, बहुत सारे जो है प्लगइन आई मीन जो हमारा एक्सटेंशन है वो हमें प्रोवाइड कराता है। सो एक्सटेंशन क्या होता है, कैसे डाउनलोड करेंगे, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल हमें ये जानना है कि vs Code को अपने सिस्टम के अंदर कैसे इंस्टॉल करेंगे। सो, इसके लिए आपको आना है अपने ब्राउजर पे और सिंपली यहाँ पे आपको टाइप करना है vs Code. सो यहाँ पे मैंने सर्च करा और यहाँ पे सबसे पहला आपको लिंक मिलेगा visual studio code. तो आप इस लिंक पे क्लिक कर सकते हो या आपको एबव में ऊपर में ही दिख जाएगा डाउनलोड का, तो आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। आप किस ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए जो है vs Code download करना चाहते हो वो यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे। अगर विंडो है तो आप विंडो पे जो है क्लिक करोगे और यहाँ पे अगर आपका लिनक्स है या मैक है तो उनके लिए जो है आप डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप डाउनलोड पे क्लिक करके अगर आपका विंडो है तो विंडो, अदरवाइज जो है लिनक्स या मैक के लिए डाउनलोड करोगे। मेरे पास फिलहाल विंडो है तो मैंने ऑलरेडी इसे जो है डाउनलोड कर रखा है। सो अप्रॉक्स 90 एम बी के आसपास का जो है ये एप्लीकेशन आएगा। सो मेरे पास यहाँ पे देखो ये vs Code का जो है सेटअप है। सो इस पर राइट क्लिक करना है आपको, या तो ओपन या तो रन एज एडमिनिस्टर जो है कर सकते हैं। सो यहाँ पे रन एज एडमिनिस्टर मैं कर रहा हूँ। सो इसको ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको जो है लाइसेंस का एग्रीमेंट आएगा, तो आप इसको जनरली एक्सेप्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन का एग्रीमेंट है वो आप जो है यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। और पढ़ने के बाद जो है जनरली आपको इस पर क्लिक करना है, देन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और उसके बाद जो है आप चाहे तो अगर अपने डेस्कटॉप पे इसका आइकन क्रिएट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अदरवाइज मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि नीचे के चार ये ऑप्शन जो है आप ज़रूर अपने में ऐड कीजिए, क्योंकि ये हमें हेल्प करेगा किसी भी फोल्डर को ओपन करने में डायरेक्ट vs Code के अंदर। सो इस ऑप्शन को ज़रूर से टिक आउट कीजिएगा और देन जो है आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जनरली आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके बाद जो भी हमारा इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है लोकल सिस्टम के अंदर वो हमारा जो है सेटअप यहाँ पे तैयार होगा। और जब एक बार ये हमारा हो जाए देन जो है हम अपने vs Code को लॉन्च, लॉन्च करेंगे और देखेंगे इन फ्यूचर आने वाले वीडियो के समय, आने वाले वीडियो में कि हम vs Code को कैसे अच्छे से यूज कर सकते हैं और क्या-क्या इसके अंदर जो है बेनिफिट हमें मिलता है। सो, हमारे पास जो है यहाँ पे vs Code जो है इंस्टॉल हो चुका है। आप इस पर क्लिक करके डायरेक्ट यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो vs Code है वो हमारे डेस्कटॉप पे, आई मीन हमारे सिस्टम के अंदर लॉन्च हो जाएगा। सो, जब आप अपने vs Code को लॉन्च करते हैं तो आपको यहाँ पे जो है डायरेक्ट एक वेलकम पेज दिखेगा। सो, ये हमारा जो है नोटिफाई है कि हमने vs Code को ओपन कर लिया। तो जनरली अभी फिलहाल जो है आप इस वेलकम पेज से कोई भी फाइल को या कोई फाइल को क्रिएट, ओपन या कोई भी फोल्डर को भी ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे vs Code का एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये हमें डायरेक्ट एक्सेस देता है अपने गिट का, कि हम गिट इन फ्यूचर हम सीखेंगे कि गिट पे कैसे जो है code को हम पुश करते हैं और गिट क्या होता है, तो वो सब चीज़ें भी सीखेंगे। लेकिन सबसे बेनिफिट जो है हमें अगर मिलता है तो वो होता है गिट क्लोन। सो हम यहाँ से डायरेक्ट अपने गिट को एक्सेस कर सकते हैं और साथ में यहाँ पे बहुत सारे एक्सटेंशन मिलते हैं और उस एक्सटेंशन का जो है हम फ्यूचर में यूज करेंगे अपने code को इजी वे में लिखने के लिए। सो, अभी हमारे सिस्टम में जो है vs Code इंस्टॉल हो चुका है। सो, अगर आप vs Code को सर्च करना चाहते हैं तो जनरली आप यहाँ से जो है आके सर्च करोगे vs Code तो आपको यहाँ पे देखो visual studio code जो है यहाँ पे दिख जाएगा। तो इस पे भी क्लिक करके आप अपने vs Code को जो है ओपन कर सकते हैं। तो आई थिंक इतना जो है आप अपनी तरफ से भी डन कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम vs Code का एक ओवरव्यू लेंगे कि vs Code के अंदर हम क्या-क्या कर सकते हैं और देन जो है हम इन इनसे आगे अपने जीएस का जो सीरीज है उनको कवर करेंगे।